जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल सिलेक्शनपुर में। साथियों 24 फरवरी की first shift CRPF HCM ASI की हो चुकी है। यहाँ पर जीके के साथियों 25 क्वेश्चंस मैं आपको दिखाने वाला हूँ। पहला क्वेश्चन है, पहले क्वेश्चन से हम लोग शुरुआत करते हैं कि सवाना घास के मैदान किस महाद्वीप में है, तो अफ्रीका महाद्वीप में है, आपको ध्यान रखना है। कंप्यूटर की आईसी चिप्स किस पदार्थ की बनी होती है, तो सिलिकॉन की बनी होती है। भारत का पूर्व से पश्चिम तक विस्तार कितना है साथियों, तो 2933 किलोमीटर है, ये आपको ध्यान रखना है। पीतल किन दो दो धातुओं का मिश्रण है, तो जस्ते का है और तांबे का है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। साथियों मैंने आपके लिए एक मॉडल पेपर तैयार किया था जो कि अपलोड हो चुका है, बहुत ही आप सभी लोगों ने उस पर प्यार दिया, बहुत ही बेहतरीन उस पर व्यूज आए साथियों। तो उसका लिंक जो है, उस मॉडल पेपर का लिंक जो है, जिसमें मैथ के, रीजनिंग के, हिंदी के और जीके के क्वेश्चंस हैं, अगर आपकी परीक्षा अभी तक ना हुई हो तो आप सभी लोग उस मॉडल पेपर को एक बार जरूर देखकर जाएंगे, आपकी परीक्षा में वो मॉडल पेपर चार चांद लगा देगा। तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, वो देख लीजिएगा। और एक मैंने करंट अफेयर की वीडियोस बनाई है, उसमें साथियों डिटेल में वीडियो बनाई है, उस उन दो वीडियो को एक बार आप सभी लोग देखकर जरूर जाएंगे, दोनों के लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है। चलिए अब उसके बाद देखिए साथियों, अगले नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है, 8 मार्च को मनाया जाता है। संसद का संयुक्त अधिवेशन कौन बुलाता है, तो संसद का संयुक्त अधिवेशन साथियों कौन बुलाता है, आपको मालूम होना चाहिए, राष्ट्रपति बुलाते हैं। अगर बात करें साथियों स्वांग जो है वो स्वांग किस राज्य की लोक नृत्य कला है, यानी कि हरियाणा का लोक नृत्य है, आपको नाम ध्यान रखना है स्वांग। ऐसे भी पूछ सकते हैं और ऐसे पूछ लिया गया कि स्वांग किस राज्य का लोक नृत्य है, तो हरियाणा का है, या निम्नलिखित में से हरियाणा को कौन सा लोक नृत्य है, तो स्वांग है। इस प्रकार से प्रश्न आपके सामने साथियों पूछे जा सकते हैं। अब उसके बाद देखिए साथियों, अगले नंबर का प्रश्न है कि किस रंग के प्रकाश का प्रकीर्ण सबसे अधिक होता है, तो किस रंग के प्रकाश का प्रकीर्ण सबसे अधिक होता है, बैंगनी रंग के प्रकाश का प्रकीर्ण सबसे अधिक होता है। आर्य समाज की स्थापना कब की गई और कहां की गई आपसे पूछा जा रहा है, तो मुंबई में की गई। आर्य समाज की स्थापना कब की गई, तो 1875 में की गई। अब उसके बाद देखिए कि भारत सरकार का संवैधानिक मुखिया कौन होता है, तो भारत सरकार का संवैधानिक मुखिया साथियों कौन होता है, राष्ट्रपति होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। भारत के पहले गृह मंत्री की यहाँ पर बात चल रही है, तो सरदार वल्लभ भाई पटेल की अगर बात करें तो ये सर, सरदार वल्लभ भाई पटेल भारत के पहले गृह मंत्री थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि भारत की पहली महिला आईपीएस अधिकारी कौन थी, तो किरण बेदी का नाम आपने सुना होगा और किरण बेदी को आपने जरूर देखा होगा। तो यही भारत की पहली महिला आईपीएस अधिकारी थी। इंडियन पुलिस सर्विस आईपीएस की फुल फॉर्म हो जाएगी और आईएएस की फुल फॉर्म हो जाएगी इंडियन एडमिनिस्ट्रेशन सर्विस। उसके बाद देखिए राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाता है, तो साथियों अगर बात करें राष्ट्रपति को शपथ जो दिलाता है वो सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश दिलाता है। अगर पूछा जाए कौन से अनुच्छेद में इसका जिक्र किया गया है राष्ट्रपति को शपथ दिलाने का, तो अनुच्छेद 60 आप सभी लोग ध्यान रखेंगे। तो ये दो पॉइंट आप लोग जरूर ध्यान रखेंगे। अब उसके बाद देखिए अगले नंबर का साथियों क्वेश्चन है, चीन की मुद्रा क्या है, तो चीन की मुद्रा साथियों क्या है, युआन है चीन की मुद्रा।
स्वतंत्र भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? तो स्वतंत्र भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे साथियों? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। कॉमनवेल पत्रिका का प्रकाशन किसने किया? तो एनी बेसेंट ने कॉमनवेल पत्रिका का प्रकाशन किया। चलिए भाई, अब उसके बाद देखिए सत्रह नंबर का क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर है कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो व्योमेश चंद्र बनर्जी जो थे ये इंडियन नेशनल कांग्रेस के यानी कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले अध्यक्ष थे। चलिए उसके बाद देखिए सबसे बड़ी आंखें किस स्तनधारी प्राणी की होती है? तो हिरण की आपको ध्यान रखना है कि सबसे बड़ी स्तनधारी प्रणाली प्राणी है और इसकी सबसे बड़ी आंखें होती हैं। अब उसके बाद देखिए आज कार्बन डाइऑक्साइड यानी CO2 के उत्सर्जन में सबसे ज्यादा योगदान कौन सा देश का है साथियों? तो संयुक्त राज्य अमेरिका है, यह बात आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए कि निम्नलिखित में से किस उद्योग में अभ्रक कच्चे माल के रूप में प्रयुक्त होता है? तो विद्युत उद्योग जो होता है इसमें अभ्रक का इस्तेमाल कच्चे माल के रूप में किया जाता है। तो साथियों ये थे आपके ट्वेंटी क्वेश्चंस सीआरपीएफ के लिए। तो उम्मीद करता हूं भाई क्लास आपको पसंद आई होगी। पसंद आई है तो क्लास को एक बार शेयर कर देंगे, क्लास को लाइक कर देंगे, ठीक है। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे क्योंकि इसी प्रकार की वीडियो आप सभी लोगों के लिए उपलब्ध कराई जाती है बिल्कुल निःशुल्क। तो मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।